हम इस समय Ranchi में स्थित Tagore Hill पे मौजूद हैं। यहाँ पे लोग पिकनिक मना, मनाने के उद्देश्य से लोग आते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपकी काफ़ी संख्या में लोग आ रहे हैं और बीतते हुए पुराने साल के साथ कुछ यादें समेट के ले जाना चाहते हैं। और यहाँ पे अभी काफ़ी लोग मौजूद हैं। यहाँ पे हमारे साथ कुछ पिकनिक मनाने दूर दूर से लोग आए हैं, उनसे भी हम बात करेंगे और जानना चाहेंगे कि किस किस तरह का उनका 2019 बीता और 2020 से क्या उम्मीद है आपको? किस तरह का 2020 आपका 19
2019 तो बहुत अच्छा बीता हम लोग का। हम लोग वेस्ट बंगाल से आया है, तो यार एंडिंग में हम लोग सोच रहा है कि बंगाल छोड़ के थोड़ा दूसरी, दूसरी स्टेट में जाके थोड़ा एंजॉय भी करेंगे, इसीलिए हम लोग झारखंड का पसंद किया है। तो झारखंड में इतना बहुत अच्छा जो नज़ारे है, सुरती है, बहुत अच्छा लग रहा है। हम लोग बहुत स्पॉट देखा है। अभी Tagore Hill में आ गया तो बहुत दसम फॉल्स है, गुड्डा फॉल्स है, ये भी बहुत अच्छा है। सब लेके बहुत अच्छा है। आज भी रहेंगे और शाम को भी मौज मस्ती करेंगे और अगले साल के लिए भी हम लोग सोच रहा है कि अच्छा जाए सबका, हम लोग को भी अच्छा जाए, यही हम लोग का सोच है।
ये बंगाल से आए हैं घूमने के लिए, यहाँ पे पिकनिक मनाने के लिए। अच्छा, अब और एक साथ एक लोग हमारे साथ भी हैं, इनसे भी जानना चाहेंगे कैसा रहा 2019 आपके लिए?
ठीक है, बात कर लीजिए। नहीं, 2019 तो हम लोगों के लिए बहुत बेस्ट रहा। आशा करते हैं कि 2020 भी उससे बढ़िया जाएगा, इसी आशा के साथ। और हर साल ईयर एंडिंग में हर जगह पे जाते हैं, भारत के कोना कोना में संस्कृति जानने के लिए। इस बार हम लोगों का ग्रुप पूरा झारखंड की संस्कृति जानने के लिए हाँ, इच्छा हुआ तो इसलिए हम लोग आए हैं झारखंड के साथ में छिन्नमस्तिका रजरप्पा मंदिर भी जाएंगे शुभकामना करने के लिए।
हाँ,
2020 बहुत बेहतरीन जाए, इसी आशा के साथ आप सबों को भी मेरी तरफ से नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं।
आ, जैसा कि इन्होंने अभी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं दी भी, ये भी दूर से आए हैं।
हाँ।
आप बेटा, आपके लिए कैसा रहा 2019?
मेरे लिए 2019 बहुत अच्छा रहा।
अच्छा, पढ़ाई करते हो?
हाँ।
किस क्लास में हो?
सेवन में उठा हूँ।
अच्छा, अभी 2020 में क्या प्लानिंग है तुम्हारी?
प्लानिंग है और कहीं घूमने जाएंगे।
तो घूमने ही जाओगे, पढ़ाई नहीं करोगे? <laughs> तुम्हारे लिए कैसा रहा बेटा 2019?
2019 मेरे लिए अच्छा ही बीता है। जा 2019 में बहुत जगह हम घूमने गए अंडमान, लेकिन इस जैसे अच्छा जगह हम लोगों को नहीं मिला, तो यही सबसे बेस्ट लगा मुझे। ये जगह तो बहुत अच्छा है, सुंदर भी है।
और 2020 में क्या प्लानिंग किए हो?
2019 में फ़िलहाल हम लोगों का टेस्ट आ रहा है, तो टेस्ट के लिए प्रिपरेशन तो करना ही पड़ेगा। तो 2020 में यही प्लानिंग है कि फाइनल टर्म अच्छा बीते, टेस्ट अच्छा बीते और अच्छा अच्छा न्यू ईयर भी।
आ, इनका कहना है कि जो टेस्ट है उसके प्लानिंग है और कई चीज़ें इन्होंने बताया, पढ़ाई इंजॉयमेंट के साथ कई प्लानिंग भी बताए।
जैसा कि मैं एबी न्यूज़ के दर्शकों को बता दूं कि जो ये Tagore Hill है, रविंद्रनाथ टैगोर के परिवार से काफ़ी जुड़ा हुआ है। इसमें सबसे बड़ी खास चीज़ ये चीज़ है कि यह जो हिल है, जो आसपास की ज़मीनें हैं, यहाँ के ज़मींदार हुआ करते थे हरिहर सिंह, उनसे यह 1908 में रविंद्रनाथ टैगोर के बड़े भाई ने इसे खरीदा। और जो आप देख सकते हैं कि जो विश्राम गृह, विश्राम स्थल है इसको बोला जाता है, इस स्थल में रविंद्रनाथ टैगोर अपनी पढ़ाई किया करते थे छुट्टियों के दिनों में। और रविंद्रनाथ के टैगोर के बड़े भाई का एक आश्रम भी है जिस नीचे में जहाँ पे वो आया करते थे। तो 1908 में यह जो Tagore Hill है, ये एक अलग मतलब पहचान अपनी बना बनाया हुआ है। अभी इसको 100 साल, जैसा कि सरकारी रिकॉर्ड में बताया जा रहा है कि अभी 100 साल इसका पूरा नहीं हुआ, इसलिए इसे धरोहर, राष्ट्रीय धरोहर घोषित नहीं किया जा सकता। अपने सहयोगी संजीव के साथ मैं राहुल कुमार, एबी न्यूज, Ranchi.